जय हिंद साथियों। तो SSC GD constable की वैकेंसी इंक्रीज हो चुकी है और फाइनल नोटिस भी पब्लिश हो चुका है। एसएससी की वेबसाइट पर आपको नोटिस देखने को मिल जाएगा। तेरह जून को एसएससी ने ये नोटिस पब्लिश किया है। अब देखिए, ये नोटिस पब्लिश हो चुका है, इसका अर्थ ये है कि आपका रिजल्ट भी बहुत ही जल्द आने वाला है, क्योंकि इनका जो रिजल्ट बना होगा वो छियालीस हज़ार वैकेंसी पर बना होगा, ना कि चौबीस हज़ार। तो अब बहुत सारे अभ्यर्थी कहेंगे कि तेरह जून को वैकेंसी बढ़ी तो इसका अर्थ ये है कि अब ये रिजल्ट बनाना शुरू करेंगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इनके पास ये वैकेंसी बहुत ही पहले से होगी, आपका रिजल्ट बनकर तैयार भी हो गया होगा इसी वैकेंसी के बेस पर। अब ये इसलिए बता रहे हैं क्योंकि रिजल्ट आने वाला है, तो इसीलिए अब ये नोटिस डाल के बता रहे हैं सभी को कि इतनी वैकेंसी है, जो रिजल्ट में कैंडिडेट का नेम आएगा वो इसका आठ गुना आएगा। तो इसीलिए इन्होंने अब ये नोटिस पब्लिश किया है क्योंकि रिजल्ट आपका आने वाला है और रिजल्ट जो आपका बना है वो इतनी वैकेंसी के बेस पर बना है। तो अब यहाँ पर बात करते हैं कि रिजल्ट आपका कब तक जारी होने की संभावना है, कब तक आ सकता है। और फ्रेंड्स, अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आगे के जो कुछ भी अपडेट होंगे आपको इस चैनल पर लेटेस्ट अपडेट मिलता रहेगा। और आप लोग टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि जो कुछ भी नोटिस आता है फिजिकल से रिलेटेड, कोई फिजिकल का इंटरनल नोटिस जो कुछ भी आता है आपको सबसे पहले टेलीग्राम चैनल पर मिल जाता है। तो आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि रिजल्ट कब तक आने की संभावना है और आपके फिजिकल कब तक हो सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए रिजल्ट कब तक आ सकता है उसके बारे में बात करें तो ट्विटर पर कोई एक अकाउंट है, हालांकि ये एसएससी का ऑफिशियल अकाउंट नहीं है क्योंकि एसएससी का कोई भी ट्विटर पर अकाउंट नहीं है, किंतु इन्होंने जो एक डेट बताया था पंद्रह जून को, इन्होंने बताया था कि पंद्रह जून को रिजल्ट आएगा और ये डेट जो इन्होंने बताया था वो बीस मई को ही बता दिया था। अब देखिए पंद्रह जून तक हो सकता है कि आपके रिजल्ट डिक्लेयर हो जाए और बहुत सारे लोग आज भी कह रहे हैं कि चौदह जून तक संभावना है। जो भी इंटरनल जानकारी मिल पा रही है तो बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि चौदह जून को ही आपके रिजल्ट आ सकते हैं, आज भी रिजल्ट आने की संभावना रहेगी। किंतु अगर हम पिछली बार की देखें तो पिछली बार इन्होंने वैकेंसी इंक्रीज का नोटिस 20 मार्च को डाला था और पिछली बार जो रिजल्ट आया था वो 8 अप्रैल को आया था, अर्थात नोटिस आने के 15 दिन बाद जो है वो आपका रिजल्ट आया था। तो रिजल्ट बहुत ही जल्द आ सकता है या फिर 10 से 15 दिन का भी टाइम लग सकता है। और अगर बहुत ही जल्द रिजल्ट आएगा तो आज या कल तक रिजल्ट देखने को मिल सकता है। अगर ये इस बेस पर पहले से रिजल्ट तैयार किए होंगे, इसे वेरीफाई कर लिए होंगे, तो आपका रिजल्ट बहुत ही जल्द आ सकता है। तो आज कल तक भी संभावना रहेगी। अगर आज कल तक रिजल्ट नहीं आता है फिर आप समझ लीजिए कि कम से कम 10 दिन बाद ही आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा। तो 14-15 को भी संभावना है रिजल्ट आने की। उसके बाद अगर 14-15 तक नहीं आता है फिर आप समझ लेना कि 20 के बाद ही आपके रिजल्ट डिक्लेयर होने की संभावना रहेगी। बाकी जो कुछ भी अपडेट आता रहेगा हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। और देखिए 15 को भी आ सकता है, 15 को सैटरडे है तो सैटरडे को पिछली बार आया था, सैटरडे को आने की संभावना रहती है क्योंकि अभी एमटीएस का भी नोटिफिकेशन देना है।
तो हो सकता है कि दोनों ये साथ में दे दे। पिछली बार सैटरडे को भी रिजल्ट आया था, किंतु हाँ संडे को संभावना नहीं रहती, संडे को आपका रिजल्ट नहीं आता, सैटरडे तक संभावना रहती है। तो चलिए आगे के जो कुछ भी अपडेट आएंगे इन्फॉर्म करेंगे। अब हम यहाँ पर हम बात करते हैं फिजिकल डेट के बारे में कि फिजिकल आपके कब तक हो सकते हैं। तो देखिए फिजिकल का जो टेंडर का नोटिस है वो 19 जून तक है। 19 जून के बाद अगर कोई कंपनी फाइनल होती है तो जुलाई के फर्स्ट सप्ताह अर्थात उसके 20 दिन बाद फिजिकल शुरू हो सकते हैं, ये एक संभावना है। तो मैक्सिमम संभावना है कि जुलाई के फर्स्ट वीक तक आपके फिजिकल शुरू हो सकते हैं। आप लोग फिजिकल की तैयारी करते रहिए। ज़्यादा से ज़्यादा आप ये मानिए कि मैक्सिमम आपके पास एक महीने का टाइम बचा हुआ है या फिर 20 से 25 दिन का ही टाइम बचा हुआ है, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद बहुत ही फास्ट काम होगा, बिल्कुल भी आपको टाइम नहीं मिलेगा। तो चलिए हमने जो कुछ भी डाउट था आपको बता दिया कि आज कल तक आ सकता है, नहीं तो 20 के बाद ही संभावना रहेगी। जो कुछ भी अपडेट आएगा इन्फॉर्म करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।